संतों ने बड़ा जोर दे के कहा, प्रारब्ध की कमाई के बिना ये जीव सत्संग में बैठ नहीं सकता, सत्संग को सुन नहीं सकता। और सत्संग भवसागर की नौका है, सत्संग हमारी आत्मा की खुराक है, सत्संग हमारा आत्म कल्याण करने के लिए जहाज है, सत्संग दुखों से छुटाने के लिए भवसागर से पार होने की नौका है। लेकिन हम सत्संग को जानते नहीं हैं। बस गाना बजाना हुआ, बस हो गया सत्संग। सत्संग कहते किसको है? जब तक व्यक्ति का विचार नहीं बदलेगा सत्संग नहीं हो सकता। जब तक व्यक्ति का व्यवहार नहीं बदलेगा सत्संगी नहीं हो सकता। जब तक व्यक्ति का आहार व्यवहार विचार ठीक नहीं होगा तब तक गुरु का नहीं हो सकता, सत्संगी नहीं हो सकता है। चारों तरफ से अपनी नींव को मजबूत करना, हार से, व्यवहार से, विचार से, शील समा संतोष, सत धैर्य विश्वास, विश्वास बड़ा गहरा हो। दुनिया की कोई भी दौलत हो जो विश्वास को ना डगमगा सके। जैसे मीराबाई का, जब मीराबाई का जीवन पे चर्चा करते हैं, मीराबाई का जीवन दुखों से भरा हुआ था, लेकिन आनंद से भी भरा हुआ था। दुख इसलिए कि संसारिक बाधाएं बहुत रही, पारिवारिक बाधाएं बहुत रही, सामाजिक बाधाएं बहुत रही मीरा के जीवन में। मीरा को दुख ही दुख मिला। मीरा बचपन में ही कृष्ण भक्ति में लग गई थी, बाद में रविदास गुरु बनाना पड़ा और इतने दुख हम सोच भी नहीं सकते। पिता की मौत, पति की मौत, सास की मौत, ससुर की मौत, जिसने रक्षा की उसकी मौत होती गई। बाद में राणा जी ने मीरा को इतना दुख दिया हम सोच नहीं सकते। आपने सुना होगा कविताएं, जहर का सांप का पिटारा भेजा, जहर का प्याला पिलाया, पता न क्या क्या यातनाएं दी मीरा को, क्योंकि मीरा सत्संग में लग चुकी थी। मीरा आनंद में इसलिए थी कि मीरा सत्य को जान गई कि ये जो दिखता है ये सब समाप्त होने वाला है।
मीरा ने जान लिया ये जो संबंध हैं ये भी टूटेंगे, ये जो गोती नाती हैं ये भी बिछुड़ेंगे, और जिस शरीर के लिए हम जतन करते हैं ये शरीर भी छूट जाएगा। तो महाराज जी ने कहा था वाणी में अभी कि आप उसी घर में जन्म ले लोगे तो भी आपको याद नहीं होगा आपने क्या किया था। आप सोच के देखो, एक व्यक्ति अपने पड़ोसी के साथ, उस पड़ोसी को बार बार परेशान करता था, उसकी जमीन हड़पता था, उसके साथ धोखा, बेईमानियां, ठगियां करता रहता था, और फिर उस व्यक्ति की मौत हो गई। मौत हुई, दूसरे घर में जन्म हो गया। दूसरे घर में जन्म हुआ, जिसका छीनता था, झगड़ा करता था, खोसता था, उसी घर में जन्म हो गया। उस घर में जन्म हुआ, एक दिन खेत में डोली को ठीक कर रहा था, अपने खेत की माटी पड़ोसी के खेत में डाल रहा था। एक फकीर ने कहा कि भाई मैं आपकी दो जन्मों की जानता हूँ, पिछला जन्म में आप इस डोली को इधर सरका रहे थे और इस जन्म में इस डोली को इधर सरका रहे हो। दो जन्म आपने इस डोली पे खो दिए। थोड़ी थोड़ी माटी काट के इधर सरकाते रहे, सरकाते रहे, एक जन्म इधर गया, एक जन्म इधर गया। क्यों ना मालिक के नाम की बंदगी, मालिक के नाम का सिमरण कर लेते। सत्संग नौका है भवसागर की। जब तक आपका आहार, व्यवहार, विचार ठीक नहीं होगा, आप सत्संगी नहीं हो सकते। पूरा जीवन बीत जाता है। मैंने कई बार बड़ा मन खिन्न होता है मेरा, वो इसलिए होता है, कई परिवार बड़े अच्छे सत्संग से जुड़े हुए होते हैं, लेकिन जब उनकी गहराई से देखते हैं ना, उनके विचारों में बदलाव नहीं आता, उनके हृदय में प्रेम नहीं बन पाता। वो कभी एकांत में बैठ के रो नहीं सकते उस परमात्मा के लिए, और कभी पड़ोसी को माफ नहीं कर सकते। और फिर बात, बातें बड़ी बड़ी, बात सिद्धों की और व्यवहार गिद्धों का, व्यवहार बेईमानी का, व्यवहार ठगी का। तो इससे क्या होता है?
घीसा संत कहते हैं, सत्संग किया सार ना जाना, छूटा नहीं बेईमाना रे। बहुत से लोग कहते हैं महाराज जी बात नहीं बनती। बात तो बहुत जल्दी बनती है अगर प्रीत सच्ची है, अगर रोना सच्चा है। फिर कहते हैं सतगुरु नहीं मिलते। अगर आपकी प्रीत ही सच्ची है तो सतगुरु तो अपने आप मिल जाते हैं। जरूरी नहीं है कि पूरा सतगुरु हो महाराज, जरूरी है पूरा सतगुरु जरूरी है तो शिष्य भी पूरा ही जरूरी है जो पचा सकता है। शेरनी का दूध तो सोने के पात्र में ठहरेगा, ऐसा संतों ने जिक्र किया है। शेरनी का दूध को पचाने के लिए किसी स्वर्ण का पात्र चाहिए, अन्य पात्र में शेरनी का दूध नहीं ठहर सकता। ऐसे ही हमारे भीतर वो स्वर्ण गुण होने चाहिए, वो प्रीत होनी चाहिए, वो हाजमा होना चाहिए। दुनिया की छोटी छोटी बातों को देख के मान बढ़ाई आ जाए और विरोध आ जाए, ये हमारी रास्ते की बाधक है। साधक के लिए ये खतरा है। आंतरिक जिनकी यात्रा होनी चाहिए वो रुक जाएगी। जबकि भक्ति मार्ग में अभ्यास करने वाले सत्संगी जीव ने, नाम सेवन करने वाले सदगुरु, सदगुरु के प्यारे लाल ने शिकायत नहीं करनी चाहिए। कोई शिकायत नहीं। मालिक के मगन रहे, मन मगन भया फिर क्या बोले। ध्यान लगे ना लगे इस बात की चर्चा करे सतगुरु से, क्योंकि तड़फ बनी रहे, प्यास बनी रहे। लेकिन मन में इस बात का कई बार ऐसे प्यारे सत्संगी होते हैं और मैं उनकी दशा देखता हूं कि उनका ध्यान नहीं लगता। कई बार ध्यान तो किसी का नहीं लगता, जिसका लगता है वो कोई एक आध होते हैं, क्योंकि मन का ठहराव होना बड़ा औखा है। ध्यान नहीं लगता तो पेट में बड़ा भारी अफारा बनने लग जाता है, खिन्न होने लग जाता है, उदास होने लग जाता है। मेरा ध्यान नहीं लगता, मेरा ध्यान नहीं लगता। इस बात को मन से निकाल दो। ध्यान लगे चाहे ना लगे, आप लगे रहो और आप प्रभु का शुक्रगुजार करने लग जाओ। आप अपने भीतर की प्रीत चाव को बढ़ाते जाओ। लगो या मत लगो, इस बात की फिक्र मत करो, क्योंकि स्वामी नित्यानंद दयाल कहते राम सुनो या मत सुनो, मो बिरहन के बैन, दर्श आस में लाग रहे नितानंद के नैन।
जिनकी बनी है ना, बड़े सहज में भी बनी है और बड़े संघर्ष के बाद भी बनी, लेकिन बनी उन्हीं की है जिनके भीतर में पक्का विश्वास है, निश्चय है, जिन्होंने ये सोच लिया शरीर कल जाता आज चला जाए, लेकिन फिर भी भक्ति नहीं छोड़ी, फिर भी मालिक के नाम की प्रार्थना पुकार नहीं छोड़ी। हजारों दुख आए, मीरा ने अपना व्यवहार ठीक खराब नहीं किया। हजारों पीड़ाएं आई, लेकिन मीरा प्रेम भक्ति और व्यवहार में बदलाव नहीं आया। ऐसे ही हम संत क्या कहते हैं, सुन हंसा भाई हंस गति में होना, जागे जब तो ज्ञान विचारे ध्यान लगा के सोना। सुन हंसा भाई हंस गति में होना, कि जागे जब तो मालिक के नाम की चर्चा करे। दुख आएंगे, पीड़ाएं आएंगी। स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं सत धीरज ना छोड़िए, दुख सुख लहर अनेक देख, लेकिन दुख सुख में भी मालिक के नाम की भक्ति प्रीत नहीं छोड़ेगा, आपकी प्रीत बनी रहेगी तो बात समझना आप मजबूत हो रहे हैं, आप मजबूत हो रहे हैं, आपकी यात्रा शुरू हो रही है जिसका आपको पता भी नहीं है। और जब घट जाएगी घटना तो आपके पास कहने के लिए शब्द नहीं होंगे, आप चुप हो सकते हैं, क्योंकि आप बोलना भी ज़्यादा पसंद नहीं करोगे, साइलेंट भी हो सकते हैं मस्त। और बोलोगे तो मालिक के नाम की चर्चा बोलोगे। जय बोले तो हरि कथा न मौन राखे, मिथ्या करवा दूरवचन कबू ना मुख से भाखे। लेकिन प्रिय बंधुओं, कोई आपको कुछ भी कहता रहे, कितने अगम निगम की बड़ी बड़ी बातें करता रहे, उस बड़ी बड़ी बातों से आपका ध्यान नहीं लगेगा, आपका भजन सिमरन नहीं बनेगा जब तक आपका, आपके भीतर प्रीत पैदा नहीं होगी, आपके भीतर विरह राम के नाम की नहीं लगेगी। कभी-कभी एकांत में बैठे हुए आंखों में नीर जा रहा, जा, जा रहा है, किसके लिए? परमात्मा के प्रेम के लिए, सदगुरु के प्रेम के लिए। ऐसे ही एक प्यास, एक भूख, एक मांग, एक प्रीत, एक रोना उसके लिए। अगर आप अकेले हैं, ऐसे ही आगे आंसू, और भीतर गदगद हो रहा है, कब दर्शन होंगे, भीतर व्याकुलता हो रही है, कब दर्शन होंगे। ये प्रेम है। और इस प्रेम में दुनिया की किसी भी दौलत की, शोहरत की, परिवार की मांग नहीं है। अगर मांग है तो प्रार्थना में बदलाव है।
हालांकि संतों ने बड़ी प्रार्थना करी, बड़ी प्रार्थना करी है, तुझे छोड़ मैं जाऊं कहाँ, मेरा और ना कोई। धर्मदास जी की वाणी है ना, तुम्हें छोड़ मैं जाऊं कहाँ, मेरा और ना कोई, और जग में अपना है नहीं देखा सब टोई। चारों तरफ ढूंढ के देख लिए, कोई नहीं पाया। स्वार्थ के साथी बहुत मिले, पर धुर का साथी नहीं, नहीं रे कोई धुर का मित्ता, धुर का मीत नहीं है। इसलिए प्रिय बंधुओं, अपने जीवन में आप जहां भी हैं, मैं जानता हूं गृहस्थी घिरा हुआ होता है, और गृहस्थी सुख दुख में भी बेचारा बेचैन हो जाता है। यहां बैठ के बातें करना आसान है, पर जिस व्यक्ति के ऊपर से बीतती है ना, वो जानता है। इसलिए मैं एक बात बड़े प्रेम के साथ कहना चाहूंगा, अपनी प्रेम भक्ति मत छोड़ना। दुख भी आएंगे, सुख भी आएंगे, मित्र भी आएंगे जाएंगे, अपना व्यवहार में बदलाव मत लाना। परमात्मा के नाम की कमाई आप करते रहना, मालिक के नाम का सिमरन आप करना। आप अपने व्यवहार में जरा सा भी बदलाव मत लाना। एक फकीर नदी के किनारे से जा रहा था और उसमें एक बिच्छू डूब गया, डूब रहा था। फकीर ने हाथ दे के बिच्छू को निकालना चाहा, बिच्छू डंक मार जाए। बार बार महाराज जी पानी में हाथ दे, बिच्छू डंक मार दे, हाथ दे फिर डंक मार दे। एक खड़ा हुआ पास में किसी ने कहा, बाबा आप क्या कर रहे हो, छोड़ दो इसको, ये बार बार डंक मार रहा है और आप निकाल रहे हो। फकीर ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, डंक मारना इसका स्वभाव है, डंक मारना इसका स्वभाव है, स्वभाव है इसका, और दया करना मेरी आदत है, रक्षा करना मेरी आदत है। तुलसी साहब कहें, दया धर्म का मूल है और पाप मूल अभिमान। तुलसी दया ना छोड़िए जब लग घट में प्राण। जब लग घट में प्राण है, श्वास है, तब तक आप अपनी आदत जो दया की है, जो शीलता की है, जो मालिक के नाम की प्रेम की है, उसको मत छोड़ना।
राम मिले या मत मिले इसकी फिक्र मत करो, मिलना ना मिलना उसका काम है। हमारा काम है प्रार्थना करना, हमारा काम है रोना उसके लिए। आप अपना काम जारी रखो, फिर उसका काम उस, उन्होंने करना आता है, अच्छे से करना आता है। जिस वक्त हमारी सारी भ्रांतियां मिट जाएंगी, जिस वक्त हमारी सारी गंदगी समाप्त हो जाएगी, शीशा साफ दर्शन हो जाएंगे। शीशा ही साफ नहीं तो दर्शन भी नहीं। इसलिए सदगुरु के प्यारी सत्संग जी, सत्संग में बैठ करके आदतों को बदले, विचारों को बदले और अपने जीवन में हर घड़ी, दिन में कई कई बार, खेत में काम करते हुए, ऑफिस में बैठे हुए, गाड़ी से जाते हुए, कोई बाधा नहीं है, तुम जहां भी हो, और एक हृदय से प्रार्थना कर लेना, प्रभु मैं तेरा हूं। हजारों बार करो दिन में, प्रभु मैं तेरा हूं, स्वामी नित्यानंद दयाल मैं तेरा हूं। ज्यादा समय तो प्रश्न कर लेना, मुझे दर्शन की प्यास है, दया करो। और जब भी कार्य व्यवहार करते हैं, मेरे गुरुदेव मेरे साथ हैं, वो देख रहे हैं, बेईमानी नहीं करनी है, ठगी नहीं करनी। ये छोटा सा सूत्र है, आपके जीवन को बदल देगा। और सच कहूं फिर परमात्मा भी दूर नहीं है, सच कहूं फिर सदगुरु भी दूर नहीं। दूर तब तक हैं जब तक हम हमसे ही रूठे हुए हैं, जब तक हमारे प्यास नहीं है, हमारे लगाव नहीं है। एक एक वाणी आपके जीवन को बदल सकती है, एक एक वाणी आपकी पीड़ा को मिटा सकती है। संत की फुर्सत मिल जाए तो संत वाणी का गुणगान करें, सहज में पाठ करें, आधीनी के साथ, सरलता के साथ। एक पाठ ऐसा है, अगर दुख पीड़ा आती है तो अपने सदगुरु के आगे बैठ के कर सकते हैं, जहां भी हैं अपने रूटीन में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि वो आधीनी सिखाता है, वो प्रार्थना कराने सिखाता है, वो भी झुकना सिखाता है। और आपको पता है, जिस पेड़ के फल लगते हैं वो ज़्यादा झुकता है, ज़्यादा लगे और झुकेगा। जिसके अच्छे संस्कार, अच्छा विचार होगा, उसका जीवन उतना ही आनंदित और सरल होगा, बाधाओं रहित होगा, क्योंकि मालिक के नाम में ताकत है। जग को संवारा है, पापियों को तारा है, अंका बंका को तारा है, सजना को तारा है, सजन कसाई को सजना भक्त आपने बनाया है, तो मेरी भी पुकार सुन लेना, मैं पड़ा तेरे द्वार, मेरी भी सुन लेना। ये एक तो गीत नहीं है, आपकी प्रार्थना बन जाए, और प्रार्थना बनने का भाव आपका व्यवहार में आ जाए, आपके विचारों में आ जाए, क्योंकि ये मौका फिर नहीं मिलेगा दोबारा। वो खेत की डोली का उदाहरण दिया मैंने, दोबारा मिल गया होगा शरीर, लेकिन दोबारा मिलता नहीं है। लख चौरासी तन बहु तेरे मन खा दे न पाओगे, लख चौरासी में शरीर बहुत होंगे, मनुष्य शरीर नहीं मिलेगा। लख चौरासी योनियों में और जन्म बहु तेरे होंगे, मानस जन्म दुहेला रे, तुम सुनियो संत सुजान सतगुरु ने दिया हेला रे। बार बार ये दे नहीं और दे घणी, नितानंद इस देहे में सुमरो राम धणी। बिल्कुल सरल भाषा में कह दिया, कोई संस्कृत का गहरे श्लोक नहीं बोले हैं कि साधारण लोगों के समझ नहीं आएंगे। बार बार ये कह दिया भाई फल टूट के नीचे गिर गया, दोबारा पेड़ के नहीं लगेगा, ऐसे ही मानव जीवन छूट गया, दोबारा नहीं मिलेगा, दोबारा नहीं मिलेगा। और जन्म वो तेरे होंगे और अनेकों जन्म होंगे। इसलिए आप अपने जीवन को सार्थक करना चाहते हैं तो आध्यात्मिक ऊर्जा के साथ, आध्यात्मिक दौलत के साथ। और आध्यात्मिक दौलत, इस बात को नोट कर लेना, बेईमान के पास नहीं आएगी, ठगी चोर जुआरी के पास नहीं आएगी, चापलूस के पास नहीं आएगी, हो नहीं सकता। हाँ, वक्ता हो सकता है, शास्त्र युक्त बातें कर सकता है, लेकिन शास्त्र युक्त भीतर का जीवन नहीं हो सकता। क्योंकि वेद शास्त्र पढ़ के बात तो बड़ी सुथरी करेंगे, चोर भी कर लेगा, चोर भी अपने भगवान को मना कर जाता होगा चोरी करने के लिए। तो ये प्रार्थना नहीं, इससे भला होने वाला नहीं है। प्रार्थना मन पवित्र, कबीर साहब कहे मन मंगल में हो, मन पवित्र हो। रविदास कहते मन चंगा तो कटौती में गंगा। आप अपने भीतर प्रयोग करें, मन ठीक हुआ, द्वेष छूटा, बेईमानियां छूटा, झगड़ा छूटा, दुश्मन को भी कर दे माफ, ऐसी समर्था आई है, ऐसा विचार आया है कि बदला का ख्याल ना हो, ऐसा विचार आया है कि बदला की सपने में भी नहीं सोचना। सत्संग ये सिखाता है, सत्संग ये नहीं सिखाता जाओ भगवान देखेगा मैंने तो जो करना था कर दिया। ऐसा होता है ना कई बार, ऐसे बड़े सत्संगियों के सामने देखा भाई ठीक है आगे तो आप पे सजा मिल जाएगी। महापुरुष कहते ऐसा भी मत कहे।
ऐसा भी मत कहे, सपने में भी बदले का ख्याल ना आए। क्षमा करना है, माफ करना है। ऐसा जिक्र आया कि माफ करना किसको कहते हैं? जो व्यक्ति बदला लेने में पूर्ण सामर्थ्य होते हुए भी, इस बात को ध्यान देना, जो व्यक्ति बदला लेने में पूर्ण सामर्थ्य होते हुए भी इस लोक में तो क्या परलोक में भी बदला का ख्याल ना हो, वही क्षमा करना है, वही माफ करना है। इतना निर्मल कौन होगा? क्या उससे परमात्मा दूर होंगे? क्या उसके भीतर अध्यात्म दौलत नहीं मिलेगी? नहीं हो सकता ऐसा, मिलेगी, पक्की बात है, मिल गया। इसलिए हमने क्या करना है, आदत बुरी सुधार लो, बस हो गया। भजन अपने ऊपर ही प्रैक्टिकल करना है। मन जाता है तो विचार करो क्यों गया, द्वेष आया तो क्यों आया, कपट आया तो क्यों आया, जागे, होश में आए। हम सारा जीवन बेहोशी में खो देते हैं और फिर बात करते हैं कोई संत मिलेगा, सिर पर हाथ रखेगा और बस पहुंच जाएगा। नहीं भाई, संत दया करते हैं, सूर्य प्रकाश देता है, लेकिन शीशा अगर पड़ा है तो उसकी अपनी योग्यता है, चमक उठता है। ऐसा भी नहीं गुरु त्रासता है, पर गुरु कसौटी हो तो। गुरु कुम्हार है, शिष्य कुंभ है, खोट निकालता है। पर आज, आज का जमाना कैसा है, किसी को थोड़ा सा भी कह दे बस हो गया सत्संगी जयराम जी की, मैं तो बड़ी सेवा करता था, हम तो रोज पैदल जाते थे, सेवा करते थे, हमारे को प्रसाद ही नहीं दिया। मेरे से बोला एक दिन एक सेवक, कहने लगा महाराज जी मन दुखी हो रहा है, फोन करके मैं क्यों? मैंने भादों के मेले पे आया था, मैं तीन चार बार सत्संग की, आपने ली नहीं। मैंने कहा, मेरे आमने सामने होकर कहा था ना, मैं साइड से बोल रहा था, भीड़ ज्यादा थी, और फिर नहीं ली तो फिर इससे आप रुष्ट हो गए। ये मान खड़ा हो गया, ये अहंकार खड़ा हो गया, ये ना समझी और मूर्खता होगी। अगर आपका मन निर्मल, आपने मन से भी बोल दी तो उन्होंने, मैं, उन्होंने तो सुन ली ना, और मन मस्त रहे। हम शिकायतों के भरे हुए हैं, एक दूसरा से बहुत शिकायतें रखते हैं, माफ नहीं कर सकते। जबकि गुरु नानक ने कहा एक ओंकार, स्वामी नित्यानंद दयाल ने कहा सब घट मेरा साइया, कबीर साहब कहते हैं सब घट में मेरा परमात्मा मौजूद है, वो ही है, परमात्मा का ही अंश सब घट में है। बस भूल मिटी, भूल है, इसलिए दो है।
भूल है, इसलिए दूरियां हैं। और सामाजिक जो सियाणे बनते हैं, ज्ञानी ध्यानी या ठेकेदार समाज के, चाहे महात्मा बन जाए चाहे कोई भी बन जाए, वे लोग तोड़ते हैं, व्यक्ति को तोड़ते हैं। जैसे हम तोड़ रहे हैं आपस में जातियों में, ये ब्राह्मण, ये बनिया, ये जाट, ये राजपूत, ये गुज्जर, ये यादव, ये हरिजन, ये तोड़ना है। परमात्मा ने ऐसा कोई विधान नहीं बनाया। और जैसे महात्माओं में ये पंथ, ये तोड़ना है। कबीर ने कोई पंथ की बात नहीं की, स्वामी नित्यानंद नानक दादू रैदास ने कोई पंथ की बात नहीं की। उन्होंने चोट की है पंथों पे। पंथ निहारन बदन पलटिया, श्वेत भये सब केसा। पंथों के चक्कर में पड़ के बदन पलट जाते हैं, स्याही से सफेदी आ जाती है, पर समझ नहीं आता है। पंथ भी बाधा है, जातियां भी बाधा है, क्योंकि हम एक हैं, हम उसी के बच्चे हैं, उसी के हैं। और फिर हम किससे करेंगे नफरत? सबसे कर लो प्यार जगत में, कोई नहीं पराया है, लेकिन होता नहीं, कहना आसान है। मैंने सुना है कि एक सत्संगी कई पीढ़ियों से सत्संग में जाता था, बड़ी सेवा करते थे आश्रम में। और जब घर जाने लगा तो उस फकीर ने उस महात्मा को दो फल दे दिए, दो सेब दे दिए। घर जा पहुंचा, वो दो भाई थे, दोनों के एक एक बच्चे थे, तो दोनों बच्चों को बुलाया, दौड़ते हुए आए और दो सेब जेब में निकाल के ऐसे कर दिए। जब दो सेब ऐसे किए तो एक तरफ भाई का बेटा, एक तरफ खुद का बेटा, और सेब एक छोटा था, एक बड़ा था, और छोटे सेब की तरफ खुद का बेटा था, बड़े सेब की तरफ भाई का बेटा था। मन में बेईमाना आ गया, मन में बेईमाना आ गया तो कहने लगा, बेटा आंखें बंद करो, मैं जादू करता हूं। नादान बच्चे थे, दोनों ने आंखें बंद की और उस व्यक्ति ने कहा वन टू थ्री, ऐसे करके बड़ा सेब अपने बेटे की तरफ कर दिया और छोटा सेब भाई के बेटे की तरफ कर दिया। अब विचार करके देखो, तीन पीढ़ियां से सत्संगी थे, या सेब की हेरा फेरी नहीं छुट्टी, राम कितना पावेगा? खान पीन की हेरा फेरी नहीं छुट्टी, कहते हम सत्संगी, शर्म नहीं आती है। इसलिए संत झाड़ झाड़ के मारते हैं इन महात्माओं के भी और इन सत्संगियों के भी। साधु होना कठिन दवेला, जीवता मर जाना रे। साधु होया मान ना छूटा, काय को ले लिया बाणा रे। साधु हो गया, अहंकार नहीं छूटा, मेरा पंथ मेरी गद्दी, ये क्या क्या बात करते हो, ये पागलपन की बातें हैं। मान नहीं छूटा, काहे को ले लिया बाणा रे।
बाणा क्यों लिया है बाना? क्या बाणा इसलिए लिया है? आज तो ढोंग और पाखंड इस बानों के अंदर ज्यादा होने लगे हैं। सत्संगी नहीं, बाणा पैरा शेर कर बातें गृहस्थियों से भी बुरी। फिर कहते हैं ये सत्संगी है, ये महात्मा है। इसलिए आम जन कट, आम जन रोते हैं, कटते हैं इन लोगों से। क्यों कटते हैं? बेईमानियां ठगियां ज्यादा करते हैं, चोरी की बातें ज्यादा करते हैं, नफरत की बातें ज्यादा सिखाते हैं। मैंने बड़े करीब से देखा है, बड़े बड़े महात्माओं को उनके भीतर नफरत भरी रहती है। नहीं ये हमारा पंथ का नहीं है, ये हमारे डेरे का नहीं है। अरे क्या साधु हुए तुम, इतनी छोटी बात तुम्हारे अंदर है और इतने ऊंचे गद्दियों पे बैठ करके इतनी ओछी बातें करते हो। आप साधु हैं, संत हैं आप? कभी भी नहीं हो सकते, हो ही नहीं सकते सत्संगी। एक सत्संग की बातें सुनी, नहीं वो हमारा सत्संगी नहीं है, महाराज जी ने मना किया आपस के सत्संगी बैठा करो, वो महात्मा होगा? शर्म नहीं आती ऐसे लोगों को। इसलिए सत्संग क्या है? जहां सत हो और जहां दीवारें हैं वहां नफरत है, वो सत्संग नहीं है। इसलिए सदगुरु की प्यारी सत्संग जी, नफरत की बातें मत करो, ऐसाद की संगत मत करो, जिसके पास बैठने से पंथ, नफरत और जाति की बात आती है, ऐसे व्यक्ति की भूल के सत्संग संगत मत करना, वो साधु नहीं है, हो ही नहीं सकता। समाज का ठेकेदार हो सकता है, साधु नहीं हो सकता, संत नहीं हो सकता। इसलिए कुसंग की, बुरे व्यक्ति की संगत मत करो। स्वामी नित्यानंद दयाल कहते कुसंग बाहर भी है पर कुसंग भीतर भी बैठी है। नितानंद जिस मनुष्य से छूटे नहीं कुसंग, भीतर का भी बाहर का भी। बाहर से तो बच गए, हुक्का बीड़ी शराब चाय कुछ नहीं पीते, छोड़ दी, और बुरे व्यक्तियों के पास भी नहीं बैठते, पर विचार तो बुरा आता होगा, पर नफरत तो होती होगी भीतर से, नहीं मैं सत्संगी हूं। प्रसाद बांटने में हेरा फेरी करने लग जाते हैं सत्संगी। छोटी बातें हैं पर ये बहुत गहरे में हमारे भीतर बैठी हैं। इन बातों को बदलना है, निर्मल मन। क्योंकि कबीर साहब कहते हैं हम मंगल चाहते हैं सबका, पर इसमें कोई दोस्त और दुश्मन नहीं है मेरा। कबीर खड़े बाजार में सबकी मांगे खैर, ना कहूं ते दोस्ती ना कहूं से भैर। दुश्मन भी कोई नहीं, मित्र भी कोई नहीं, लेकिन भला सबका चाहता हूं। क्यों? क्योंकि ये सब काल के जीव बने हुए हैं और हम चाहते हैं काल के दायरे से निकल जाएं। हम चाहते हैं ये अपने घर पहुंच जाएं।
ताकि फिर इनका जन्म मरण छूट जाए, ताकि ये फिर रोना छूट जाए सदा के। क्योंकि मानव जीवन में इतनी सुविधाएं होते हुए भी दुखी है। अब वहां तो कोई भी सुविधा नहीं है, यहाँ तो पंखे भी हैं, एसी भी हैं, कूलर भी हैं, सर्दी गर्मी से मौसम से बचाव के संसाधन भी हैं, डॉक्टर भी हैं इलाज के लिए, मेडिसिन भी है। लेकिन वहाँ तो मेडिसिन भी नहीं है, वहाँ तो डॉक्टर भी नहीं है, वहाँ तो संसाधन भी नहीं है, वहाँ पूछने वाला भी कोई नहीं है। इसलिए कहते हैं थारे जीवते बुरी बनेगी चौरासी में जाके। सत्संग इसलिए आप अपने जीवन को संवारें, अपने जीवन को बदलें, अपने भीतर बदलाव लाएं, अपने विचारों को बदलें। निर्मल मन, निर्मल मन ही परमात्मा को पाता है। सेवा, पूजा, प्रार्थना, जप, तप ये सहायक है। ऐसा नहीं है कि जप करने वाला परमात्मा को पाएगा, ऐसा भी नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि प्रार्थना करने वाला परमात्मा को पाएगा, ऐसा भी नहीं है कि सेवा करने वाला परमात्मा को पाएगा, ऐसा नहीं है। और पर ऐसा है। क्यों? क्योंकि छत पे जाने के लिए कोई भी सीढ़ी छत नहीं है, पर सहायक है, सहायक है, उसकी ओर जाती हैं। पूजा भी, प्रार्थना भी, जप भी, तप भी, सेवा भी, सिमरन भी, ये उसकी ओर जाते हैं। जैसे सीढ़ी प्रत्येक स्टेप छत की ओर जाते हैं, ऐसे ही वो सब परमात्मा की ओर जाते हैं। बहुत से लोग दायरा बनाते, नहीं नहीं मुझे कहीं नहीं जाना, मैं तो बस सेवा धर्म करता हूँ, भूखों को भोजन में ही प्रार्थना है, परमात्मा मिल जाएगा। ऐसा नहीं है, पर ऐसा होता है। जिसका मन निर्मल हो जाए सेवा करते करते, सतगुरु वहीं प्रकट हो जाएगा। वहीं इतिहास गवाह है, वो आप आ जाते हैं अगर प्यास जब बनती है। इसलिए सत्संग किया करो, सत्संग में बैठो, लेकिन विचारों में बदलाव लाके। धर्म हरिदास महाराज कहते हैं, प्रेमी प्रेम पालड़े झूले, प्रेमी प्रेम पालड़े झूले, प्रेमी प्रेम के पालड़े झूलता, वो जानता है मैं गुनाहगार हो सकता हूँ, मुझे दर्शन नहीं है तो बिछड़ा हुआ हूँ, मुझ पे मेहर नहीं है तो गुनाहगार हूँ। वो इस बात को देख के प्रार्थना भी करेगा, रोएगा, वो सुधार करेगा। और ना समझ व्यक्ति इस बात को देख के नफरत करेगा, विरोध करेगा। गुरु का लाल इस बात को देख के बदलाव करेगा, प्यास पैदा होगी, रोएगा और प्रार्थना करेगा, मेरी सुन लीजिए। शरण आए सब की बनी, मेरी भी बनाइयो, मेरी भी बनाइयो गुरुदेव, क्योंकि शरण आए सबकी बनी। बस रोज प्रार्थना करें, रोज रोज विचारों में बदलाव लाएं, अपने भीतर अपने आप को जागरूक करें कि भीतर हो क्या रहा है। नफरत आई तो क्यों आई? क्योंकि ये सब बाधा है उसकी ओर। अहंकार आ गया तो क्यों आया? मान आ गया तो क्यों आया? स्तुति निंदा मान बढ़ाई मन से मार गिरावे, अष्ट सिद्धि की अटक न माने आगे कदम बढ़ावे। जब कोई राम भगत गत पावे। परमात्मा को कब पाएगा? जब रिद्धि सिद्धियां का भी अहंकार में ना आ जाए। बहुत से लोग मिली हलद की गांठ मुष्ठा भया पंसारी, छोटे छोटे चमत्कार कर देते हैं, बस वो सिद्ध वो हो, पब्लिक इकट्ठी हो जाए, बस बन गया सिद्ध भाई, मेरा क्या मिल गया। मिली हलद की गांठ और मुष्ठा भया पंसारी, खोटा पैसा हाथ बना मन में व्यापारी। ऐसे नहीं, वो रिद्धि सिद्धियां आती हैं। क्यों आती हैं? क्योंकि ये नाम की दासी हैं। अष्ट सिद्धि नौ निध नाम की दास है, सुख संपत्ति भोग भक्ति के पास है, गुरु गुमानी दास ब्रह्म उजास है, नितानंद भजले तो कारज रास है। अष्ट सिद्धि नाम की दास हैं। जैसा कोई व्यक्ति ईमानदारी से नाम जाप करेगा, सिमरन करेगा, सेवा करेगा, उसकी जुबान में बल आ जाता है, ताकत आ जाती है, मुख से कह दियो सफल हो जाता है। फिर वो सफल हो गया तो मान आ गया, आ लोग बड़ा सिद्ध मानते हैं, उसके मन में अहंकार आ गया, लोग सिद्ध मानते, वह बड़ी बड़ाई करते हैं भाई। तो फिर क्या हुआ? तो स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं भाई जोग जुगती से दसवां दरवाजा में पहुंच तो गया, जोग जुगती से दसवें द्वार तक पहुंच तो गया, पर रिद्धि सिद्धि के रूप में माया उतार लेती है। जोग धारणा लगाए के पहुंचे दसवें द्वार, रिद्धि सिद्धि के रूप में माया लिए उतार, फिर माया वहीं लाके पटक देती है जीव को। केवल परमात्मा की प्रेम भक्ति के अलावा समर्पण के अलावा, उसकी याद के अलावा जगत की कोई मान शोभा की बात आती है तो वो भक्ति से तोड़ती है। इस बात को नोट कर लेना। वो जीव जुड़ेगा नहीं, वो टूटता ही जाएगा, टूटता ही जाएगा। इसलिए अपने जीवन को सार्थक करना है। चाहते हैं काल का ग्रास ना बने, चाहते हो यो फिर दोबारा कीड़ा मकोड़ा ना बनना पड़े, तो मालिक को याद करो और दिन रात करो। जग में थोड़ा जीवना दूर करो बद ख्याल, मिलना है महबूब से सुमर गोपाल गोपाल। महाराज जी कहे थोड़ा जीना है, पता ना दिया कब बुझ जाएगा, पता ना कब जयराम जी के हो जाए। बद बुरे विचार जो भीतर आते हैं, जो नफरत के, जो द्वेष के, जो कपट के, जो बेईमानी के, जो रूप रंग के जो भीतर विचार आते हैं, भाई उनको छोड़ के याद कर। याद है तो आबाद है और नातर बर्बाद है। याद में आबादी है ना तो जीवन बर्बाद होता जा रहा है। इसलिए अपने जीवन को सार्थक करें, मालिक को याद करके, सेवा करके, सिमरन करके, प्रार्थना करके। बोल सदगुरुदेव महाराज की।